नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। मैं इस समय मौजूद हूं जम्मू-कश्मीर के उधमपुर जिला में। George Soros एक ऐसे अरबपति जो हमेशा से विवादों में खड़े दिखाई देते हैं, अमेरिका में रहते हैं, लेकिन उनके जो बयान है वो दुनिया भर के लिए ऐसे ऐसे बयान देते हैं जिससे कहीं ना कहीं उस देश की जो सत्तारूढ़ पार्टी है उनके साथ साथ विपक्ष भी उस इंसान के खिलाफ, George Soros के खिलाफ जो है वो खड़ा दिखाई देता है। हाल ही में अगर बात की जाए, George Soros के कुछ बयान सामने आए प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi को लेकर, साथ में Adani को लेकर के, और इस समय इस जिस जम्मू-कश्मीर की धरती पर हम खड़े हैं, इस जम्मू-कश्मीर के लिए भी उन्होंने बयान दिए हैं, जिसको लेकर के अब जो है ना ही सिर्फ BJP ने बल्कि कांग्रेस ने भी इसका विरोध करना शुरू कर दिया। आइए अब जम्मू-कश्मीर की जनता से, उधमपुर की जनता से जानेंगे कि उनका क्या कहना है इस पर, क्योंकि एक ऐसा व्यक्ति जो न्यूयॉर्क में बैठ करके जो है कुछ अपने विचार रखता है, जमीन पर कभी नहीं आता, आकर के यहाँ की स्थिति कभी नहीं देखता। 370 के बारे में कहा गया, वो विपक्षी पार्टियां भी 370 के बारे में भला बुरा कहती है कि जब से हटा है कुछ हो नहीं पाया वहां पर, इसको जो है हिंदू राज्य बनाने की बात की जा रही है। यही बात फारूक अब्दुल्ला कह रहे हैं और यही बात George Soros अमेरिका में बैठे हुए कर रहे हैं। आइए यहाँ की जनता से बात करते हैं। हमारे साथ यहाँ के सोशल एक्टिविस्ट राहुल गुप्ता हैं, पहले उनसे बात करेंगे। सर, कैसे देखते हैं 370 जो टूटा है, देश की जो विपक्षी पार्टियां हैं, कांग्रेस हो या फिर यहाँ की एनसीपीडीपी हो, वो तो हमेशा से आरोप लगाती रही हैं कि जम्मू-कश्मीर पे अपना दबदबा बनाना चाहती है BJP, और अब ये जो है न्यूयॉर्क में भी एक व्यक्ति बैठ करके इस तरह का स्टेटमेंट देता है 370 के लिए।
बेसिकली जम्मू-कश्मीर के साथ इन पारिवारिक पार्टियों ने जितना जम्मू-कश्मीर को इन्होंने लूटा है, उस लूट खसोट को जो हमारी भाजपा की सरकार ने इनकी उस लूट, लूट खसोट को बंद कर दिया है, उससे ये बौखलाए हुए हैं, क्योंकि ये सोचते थे कि ये हमारे घर की जागीर है। इन्होंने सेंटर को डरा धमका के हर वक्त उनको लूटना, और वो भी कुछ जो पहले सेंटर में थे, congress party थी और कुछ पार्टियां थी, उन सब ने इनका कहना माना और इन्होंने सेंटर को जी भर के लूटा। जब से Modi जी ने 2014 से सत्ता में आए हैं, जब से धारा 370 और 35 हटा है, और George Soros को किसने राइट दिया कि वो जम्मू-कश्मीर में बोले? अगर वो अमेरिका में रह रहा है तो वो अब तो अपने अमेरिका में रह के अपने प्रेसिडेंट तक का सगा नहीं है। उसने तो वहां पे भी अपने देश के प्रेसिडेंट को हराने के लिए 20 करोड़ का चंदा दे दिया। अगर वो हमारे जम्मू-कश्मीर के लिए या Modi जी के ऊपर अगर बयान देते हैं, उन बयानों का कोई तर्क नहीं है। इनके पीछे एक अंतर्राष्ट्रीय प्रोपोगंडा चल रहा है, किस तरह से जो भारत देश एक उभरती हुई शक्ति के तौर पे उभर रहा है, वो इनको पच नहीं रहा है। कैसे शत्रु देश आज मित्र देश की तरह भारत की तरफ देख रहे हैं। उनको एक आस जगी है कि कोई दुनिया में कोई एक ऐसा नेता है जो सबके काम आ रहा है, चाहे श्रीलंका हो, चाहे भूटान हो। वो पाकिस्तान जो कश्मीर मांगता था, आज वो आटा मांगने पे मजबूर हो गया है।
ये है हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री की दूरदर्शी। ये हमारे जो नेताजी है, बाकी जो नेता हैं, जैसे हमारे एस जयशंकर जी हैं, जैसे हमारी विदेश नीति है, हर देश आज हमसे हाथ मिलाने के लिए तैयार बैठा हुआ है। Adani मामले में ले लीजिए, क्या Adani आज पैदा हुआ क्या? Adani जी को बिजनेस करते हुए तो 25 साल हो गए, तब किसकी गवर्नमेंट थी? कांग्रेस की गवर्नमेंट थी। तब लाइसेंस किसने इशू किए? कांग्रेस ने इशू किए। वो एक व्यापारी आदमी है, वो व्यापारी आदमी ना कांग्रेस का होता है ना BJP का होता है, उसने व्यापार करना होता है। लेकिन ये अमेरिका में बैठे हुए कुछ बुद्धिजीवी अगर ये सोच रहे हैं कि कोई भारतीय अगर इस लेवल पे पहुंच सकता है कि वो World के नंबर वन या नंबर टू की पोजीशन पे पहुंच गया, लेकिन उनको ये पच नहीं रहा है। और खासतौर पे हमारे शायद देश में कुछ जयचंद हैं, ऐसे जयचंद हैं जो उन विपक्षियों के साथ मिल गए हैं। इसमें चाहे Rahul Gandhi जी भी जम्मू-कश्मीर की यात्रा करके गए थे, तब वो कहते थे कि आपने ये गर्म कपड़े क्यों पहने हैं, आप ठंड से डरते हो। आज गुलमर्ग में वो क्या कर रहे हैं, उन्होंने टोपी भी लगाई है, जैकेट भी लगाई है। अब उनको क्या ठंड से डर नहीं लग रहा क्या? अब ठंड उनको डरा रही है। ये भी चाइना के हाथों से खेल रहे हैं। जो 70 वर्षों में कितने एम्स थे और कितने नए बन गए, और जो बाहर बैठे हुए कुछ बुद्धिजीवी, George Soros हो गया, हिडनबर्ग हो गया। हिडनबर्ग को किसने राइट दिया कि वो हमारे देश के लोकतांत्रिक, जो दुनिया का सबसे पुराना लोकतांत्रिक देश है।
और वैसे अमेरिका की ये जो शॉर्ट सेलर कंपनी है, इन पर तो अमेरिकन कोर्ट ऑफ जस्टिस में वैसे ही इस समय जांच चल रही है कि जानबूझकर ऐसे फैलाती हैं खबरें।
इनको बेसिकली भारत देश के जो इतना नेतृत्व कर रहा है इस वक्त पूरी दुनिया में, अमेरिका में जो कुछ बुद्धिजीवी हैं जो सोचते हैं कि हमारे हिसाब से दुनिया चलेगी। अरे भैया भूल जाओ, ये उभरता हुआ भारत है, ये यशस्वी प्रधानमंत्री के दूरदर्शी सोच का नतीजा है। आज हम आत्मनिर्भर भारत के तौर पे आगे बढ़ रहे हैं। हमारा जो अभी पूरी इतिहास में देख लीजिए, एविएशन सेक्टर में सबसे बड़ा सौदा आज अमेरिका के साथ हुआ है।
अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, सब
फ्रांस, सबके साथ हुआ, तीन लो-, देशों के साथ सौदा हुआ। एविएशन सेक्टर में सबसे बड़ा सौदा हुआ। फ्रांस के राष्ट्रपति हमारी प्रशंसा करें, जो बाइडेन भारत को प्रशंसा करे हैं, लेकिन ये कुछ बुद्धिजीवी हैं जिनको ये पच नहीं रहा है कि भारत इतनी तरक्की कैसे कर रहा है। चाहे वो हिडनबर्ग हो, हिडनबर्ग कहता है कि यहाँ पे आके केस करिए। अब भैया तुम्हारे बयान से किसी का घर तबाह हो जाए, आप तो करते ही वही हो। आपके ऊपर तो चाइना ने केस किया, आपके और कई देशों ने आप पे केस किया। अगर आपको लड़ना है तो आप आइए इंटरनेशनल अदालत में। हम, हमारे व्यापारी क्यों जाए अमेरिका में लड़ने के लिए? आप एक बयान दे देते हो, उस बयान का नतीजा क्या होता है?
पूरे शेयर जाते हैं।
क्योंकि आप इंटरनेशनल मार्केट में ये दिखाना चाहते हो कि हम किसी का कुछ भी बिगाड़ सकते हैं। इनको भारतीय लोगों को ये ऊपर देख ही नहीं सकते। कुछ चंद बुद्धिजीवी हैं, ये तो अपने देश के सगे नहीं हैं, जो किसके सगे होंगे।
ठीक है, राहुल जी आपके पास दोबारा लौटूंगा। हमारे साथ सन्नी कलसोत्रा भी हैं, युवा हैं यहाँ के, उनसे भी बात करेंगे। कैसे देखते हैं यहाँ पर एक तरफ जो बाइडन तो धन्यवाद करते हैं भारत का कि भारत उनके 44 राज्यों में 10 लाख लोगों को रोजगार दे रहा है, ये जो डील, जिस डील की बात राहुल जी ने की, और वहीं दूसरी तरफ उसी बीच एक ऐसा स्टेटमेंट आ जाता है एक अरबपति की तरफ से जो ना कभी आकर के उसने ग्राउंड रियलिटी देखी, ना किसी से बात की, ना कोई पॉलिटिकल उनका वो है, लेकिन आकर के बयान दे दिया देखो जी वहां पर जो है मुसलमानों के साथ गलत हो रहा है जम्मू कश्मीर में। जो फारूक अब्दुल्ला बोल रहे हैं, फारूक अब्दुल्ला बोल रहे हैं बहुसंख्यक राज्य बनाना चाहते हैं, हिंदू बहुसंख्यक राज्य। महबूबा मुफ्ती बोल रही है हिंदू बहुसंख्यक राज्य बनाना चाहते हैं। सेम स्क्रिप्ट वो George Soros अमेरिका में बैठे हुए बोल रहे हैं कि हिंदू बहुसंख्यक राज्य है, जम्मू कश्मीर की बात करते हैं।
देखो बेसिकली इधर बात इतनी सी है कि जैसे हमारा भारतीय राष्ट्र है जो ये एक अच्छे तरीके से, एक अच्छी लह से ऊपर को बढ़ रहा है, एक अच्छे जैसे आप कह सकते हो इस टाइम पे दुनिया में पाँचवें नंबर पे इकोनॉमी में हमारा देश ऊपर बढ़ रहा है और आने वाले टाइम में ये और काफ़ी अच्छे तरीके से ऊपर को बढ़ रहा है। जैसे जो बाहर की बड़ी बड़ी शक्तियां हैं उनको होता है कि एक जो देश है जिस पे कभी कोई कोई दूसरे देश राज किया करते थे, सब कुछ किया करते थे, आज वो देश एक शक्ति की तरह उभर के सामने आ रहा है। जैसे Modi जी के नेतृत्व में आपको पता है ये सब कुछ अच्छे से चल रहा है भारत। और एक बाहर बैठे हुए इंसान जो उद्योगपति हैं वहाँ के, अपनी एक स्टेटमेंट देके सोचते हैं कि यहाँ पे सब कुछ ख़राब कर देंगे, कि Adani ऐसे कर रहे हैं, वो ऐसे कर रहे हैं। ये सिर्फ बेसिकली इनकी वो होती है कि इससे ये शेयर मार्केट में हिलाते हैं, उनका शेयर मार्केट में उनका शेयर डाउन कराते हैं, ये वो, इससे और कुछ नहीं है। ये बस जो भारत आने वाले टाइम में आज जो एक विश्व गुरु बनने जा रहा है, ये उसको तोड़ने की साजिश है इन सब की, और कुछ नहीं है। जैसे ही आप कह रहे हो कि हमारे फारूक अब्दुल्ला जी, महबूबा मुफ्ती जी, ये सब भी मिलके इसी, इसी तरीके से लगे हुए हैं कि यहाँ पे बोल रहे हैं कि हिंदू राज्य बनाने को लगे हुए हैं, मुसलमानों को अनदेखा किया जा रहा है, ऐसा हो रहा है। यही सब चा, चाल ये चला के ही चाह रहे हैं कि हमारा जो हिंदू राष्ट्र है जिस तरीके से तरक्की कर रहा है वो ना हो पाए, और ये किसी ना किसी तरीके से उसको रोकने की कोशिश करते हैं, जो एक सही तरीका नहीं है। क्योंकि जो एक बिजनेसमैन, जैसे आप हमारा यहाँ के कहते हो कि Adani है, कोई भी है, वो एक बिजनेसमैन है, वो they are doing their business, वो अपना बिजनेस कर रहे हैं, वो अपने बिजनेस के हिसाब से चल रहे हैं, ठीक है। बस अब वो बिजनेस करेंगे तो उसी बिजनेस से हमारे काफ़ी लोगों को, काफ़ी राज्यों में एक आप कहते हो कि इनकम लगती है, हर एक लोगों को एक सोर्स ऑफ इनकम बनता है। इस चीज़ से हमारा भारत बढ़ रहा है, कहीं भी कम नहीं हो रहा है। बट कुछ ऐसी ताकतें होती हैं जो इसके खिलाफ बोलेंगी हमेशा, बट हम सबको एक होके मिलके इस सब का खिलाफ जाना है हमने, और एक, एक अच्छे मजबूत तरीके से अपने भारत को आगे जाके और ऊंचाइयों पे लेके जाना है।
राहुल जी एक कमेंट लेना चाहूँगा, कहीं ना कहीं इसमें वो फंडिंग का जिक्र भी आता है, जो फंडिंग अभी पीछे कम की गई, जो एनजीओ की फंडिंग पर रोक लगाई गई कि आपको पूरा कानूनन तरीके से सब कागजात जमा करवाने होंगे, फिर आप जो है वो फंडिंग ले सकते हैं। और उसमें बहुत सी कंपनीज जो है, सैकड़ों कंपनीज पर जो है उन पर रोक लगा दी गई, उन पर बैन लग गया। उसके बाद जो है कुछ ये चीज़ें निकल करके सामने आती हैं।
देखिए, कहीं ना कहीं जो फंडिंग होती थी उस फंडिंग का दुरुपयोग होता था। जो पिछली सरकारें थी उन्होंने इन चीज़ों पे ध्यान ही नहीं दिया कि हमारा देश किस गर्त में जा रहा है, और ये सारी फंडिंग आंतरिक टेरर में लगाई जाती थी, जिस जिससे हमारा युवा उनको बिगड़ाया जाता था। हमारे युवाओं की को नशे की तरफ धकेलने के लिए फंडिंग की जाती थी, कहीं ना कहीं धर्मांतरण के लिए फंडिंग की जाती थी। ये फंडिंग बेसिकली जो विदेशी होती थी, ये एक जो मुखौटा कंपनी होती हैं, ये उनके थ्रू फंडिंग होती थी। लेकिन जस जब से हमारे देश में यशस्वी प्रधानमंत्री जी आए हैं, तब से इन कंपनियों में पूरी रोक लगा दी गई है। पहले आप हिसाब कीजिए, अगर आपने अच्छे कामों के लिए लगानी है तो उसमें आपको हिसाब देने में कोई डर नहीं है। अगर आपने बुरे कामों में लगानी है, कहीं ना कहीं हमारा देश तो तरक्की की तरफ जाना चाहिए। ये फंडिंग वाले चाहते हैं कि इस देश में युवा ना उभरे। आज भारतवर्ष पूरे विश्व में पैंसठ परसेंट आबादी के साथ सबसे युवा देश है, और यही पूरी दुनिया को नहीं पच रहा है कि भारत इतनी उभरती हुई शक्ति क्यों बन रहा है। ये फंडिंग इसलिए होती है। अमेरिका में फंडिंग होती है कि राष्ट्रपति को हटाया जाए और इस, इस दूसरे राष्ट्रपति को बनाया जाए। अगर वो लोकतांत्रिक देश में अगर इतना कुछ होता है, शुक्र है कि हम हिंदुस्तान में बसते हैं, हमारे यहाँ पे नहीं होता। लेकिन कुछ विदेशी ताकतें हैं जो हमारे यहाँ पे कुछ विपक्षी नेताओं को अपने हाथ में नचा रही है। लेकिन मैं फिर यही एक आह्वान करूंगा, जो हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई Modi जी कर रहे हैं, इन इन गद्दारों को, जो युवाओं को नशे की तरफ धकेलने के लिए पूरा प्रयास करें। आप पंजाब देख लीजिए, पंजाब में पंजाबियों ने सोचा था कि आम आदमी पार्टी आई है तो हमें खुशहाली मिलेगी, लेकिन उन्हें खुशहाली नहीं मिली, उन्हें दुखहाली मिली है। आज वो सोचने पे मजबूर हो गए, वहाँ पे प्रोटेस्ट किए जा रहे हैं। कहीं ना कहीं खालिस्तानियों का उनके पीछे भी कोई ना कोई फंडिंग चल रही है। इस सारी फंडिंग का मतलब यही है कि यहाँ के युवाओं को भड़काओ, इस देश को नुकसान पहुँचाओ, क्योंकि हमारा देश अब आज के देश में उभरती हुई ताकत के तौर पर उभर रहा है। जैसे हमारा अभी पिछले हफ्ते हमारे रियासी के सलाल में एक माइंस मिली है, लिथियम माइंस मिली है। हम 100 परसेंट लिथियम जो भारत देश बाहर से मंगवाता था, आज पूरा आत्मनिर्भर की तरफ बढ़ गया। हम पाँच, Modi जी कहते हैं पाँच ट्रिलियन डॉलर, मैं कहता हूं आने वाले पाँच सालों में हम दस ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच सकते हैं। हमारे जम्मू कश्मीर में इतना खनिज है, इतना खनिज है जिसका दोहन करना अभी बाकी है। अभी तक जो यहाँ पे जो सरकार सत्ता में रही है, उन्होंने सिर्फ अपने घर भरे हैं, उन्होंने यहाँ की जनता के साथ कुछ भी नहीं किया, ना उनको रोजगार, रोजगार के नाम पे भी उनके साथ इतना धोखा किया गया, इतना धोखा किया गया कि आज कहीं ना कहीं वो भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं।
एक लास्ट कमेंट सनी जी, कैसे देखते हैं इसको? 2024 लोकसभा चुनाव से पहले ये सब चीज़ें बाहर आती हैं, अमेरिकी राष्ट्रपति तारीफ करते हैं और इसी बीच जो है यहाँ पर दूसरा स्टेटमेंट आता है, और किस तरह से ये सभी लोग लगे हुए हैं, कैसे देखना चाह रहे हैं और कौन आपको लग रहा है कि प्रधानमंत्री बनेगा आने वाले समय में?
देखो, मेरे को तो यही लगता है कि हमारे जो Modi जी हैं वही दोबारा से प्रधानमंत्री बनेंगे। और जैसे आपने ये दूसरी चीज़ कही कि ये जो बाहर के बड़े-बड़े उद्योगपति हैं या यहाँ के हमारे अपोजिशन के लीडर्स वगैरह हैं, आपको पता है 2024 हमारे बहुत करीब पहुँच चुका है, इलेक्शंस का टाइम समझ लो आ ही गया है। तो बस ये इन सब की एक साजिश है। आज के टाइम पे जो हमारे वोटर्स हैं, हमारी जो जनता है, आम जनता, उनके बीच में ये मैसेज पहुंच चुका है कि Modi जी ही हैं जो हमारे देश का एक अच्छे तरीके से नेतृत्व कर सकते हैं। आज की डेट में आप देखते हैं कि जो हमारी आम जनता है वो, आपको पता है वोटर्स होते हैं सारे अपने अपने तरीके से आके वोट मांगते हैं, कुछ भारत जोड़ो यात्रा करते हैं, कुछ कुछ करते हैं, but end of the day जो लोग हैं, ये लोगों का डिसीजन होता है। और लोगों को पता है पिछले सात आठ सालों में हमारे देश में कितने बदलाव आए हुए हैं, क्या क्या आया क्या नहीं आया। अब आप कहोगे कि सत्तर साल में जो कूड़ा बनाया हो वो सात आठ साल में पूरा साफ हो जाए, वो नहीं होता है। बट हम उस राह पे चल चुके हैं और मैं कहता हूं कि दो हज़ार चौबीस में Modi जी दोबारा से आएंगे और दो हज़ार उनतीस तक ये जो जितना कूड़ा थोड़ा बहुत बचा हुआ है ये भी एक अच्छे तरीके से साफ हो जाएगा।
तो ये हमारे साथ जम्मू कश्मीर से युवा साथी, व्यापारी साथी जुड़े थे, जिन्होंने बताया आखिरकार किस तरीके से कुछ ऐसे सुनियोजित लोग हैं जो भारत की तरक्की को यहाँ नहीं देखना चाहते और उसी को लेकर के यहाँ सवाल उठाते हैं।